हमारे साथ हैं वेश्णों संप्रदाय के राजी मुझे महाराश्री जिनका वल्लक कुल से भी प्रगाड संबंद है और हम तो उनको अपने वीज पाकर बहुत आरंदित हैं माहाराश्री नों न ह travelled ऑपनी परंपरा को जिवित परंपरा कहते हैं तो उसका क्यारत है देखिए आप जिवित परंपरा भी कह सकते हैं और पारिवारिक हमारा जू संसमाज कहिते हैं आप जो गुरू के बाद एक नए गुरू का जन्म होता है वो चैश शिष्य की रूप में हो चैवन का अनुयाई हो लेकिन हमारे हैं एक पारिवारी गुरूप से यह रिष्था चलते चला आता है और यह समझे करें छैसो सासो साल पूर्व से हम लोग भक्तिकाल से इस परमपरा को च जानते हैं मचोई और दूसरा क्या है भर्ट तेलंग और जो गुसोमी और जितने भी हमारे मंदिर है यह एक बहुत नजदी का रिष्था हम लोगों का होता है क्योंकि हम हमारी लड़कियां वहां शादी करती हैं वहां की लड़के हमारे आती हैं तो यह बिलकुल घर जैस में उसके बारे में पुछना चाहती थी जो पिल महाराज के लग रहा है आप इसलिए मेरे सामने आई हैं तो यह बनी थी और आप इसको चुक्छा प्रिलीज करने का शड़ेत रचा रहा था एक उचिकी चैनल पर प्रसिद्यों की चैनल है जिसे भाराज सरकार सब्सिदी देती है और यह विदेशियों की चैनल है जिने इस तरह सब्सिदी दोती है और अधिकांश का हम देखते हैं कि या तो वहां पर एंटी इंडिया या फिर एंटी हिंदूरिस्म की जो फिल्म में परमार रहती है उसी कड़ी में हमें बदा चला आपके विचार की वीजिफि एस नहीं होनी चाहिए या बहुत सारी ऐसी समस्या है लेकिन आप अचानक अभी क्यों आचानक सबसे पहले अभी कियों वाला प्रश्ट हमारे सामने आता है कि अभी तक जब हम पिछले साड़े साथ सो साल से एक परंपरा को लेकर चलते आ रहे हैं जीवन परंपरा चल रहे हैं और उस परंपरा को लेकर चल रहे हैं जो भी एक अंग्रिजों के समय हुआ था अब अंग्रेजों के समय के मुगल के समय जाते हैं रही हो द्धर्म नों भी भेस्थ। करने वाले लिखत कि विरूत जो वानहानी का दावा था उस उसमें जरूर ऐसा हुआ कि उनको कुछ जुर्बाना भरना पड़ा लेकिन परवपरा को क्रिमनलाइज नहीं क्या रहा लेकिन क्या आप सोचते हैं कि इस विल्म में वह कोशिश की जा रही है नहीं ता है कि यतनी विवस्ता बनी होती हैů जैसे कुछ विवस्ता होती है जो कि खराब करने के लिए कुछ विवस्ता आती हैं जो आपको सुधारने के लिए डिए जो यह लोग कि desi एक नए तरीका का भर्मित करना लोगों को एक नए जाल में फसा रहे हैं अब उसमें जो भी लोग हैं उनको सोचना चाहिए कि धर्म कभी खतम नहीं होता वो एक बहुत लंबी समय तक चलता है और हम जो हैं जिस धर्म को लेकर साथना धर्म को लेकर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं सबसे बड़ा जो आपका जीवन परमपरा है यहां पर स्थापित करोड़ों के अनुयाई हैं तो करी ऐसा तो नहीं कोई ऐसा प्रयास के जाए कि उन करोड़ों अनुयाईयों को बाट कर किसी और तरफ ले जाया जाए देखे जितनी बात अगर मैं यही बात अपने मुक से बोलता है तो लोग कहते हैं कि एक महराज अपनी बात बोल रहा है यह बात आप हर व्यक्ति जानता है हर व्यक्ति को मालुम है कुछ लोग खुलकर बोलते हैं कुछ दविस्वर बोलते हैं लेकिन यह सच्चा ही है कि जब भी किसी चीज को दबाया जाता है तो उसमें बहुत सारे चीजें एक साथ काम करते हैं और आजकल तो शोचल मेडिया अतना पाउरफुल हो गया है कि वो एक छोटी सी बात को बढ़ाने के लिए घटाने के लिए वो बहुत बड़ा एहम रूल निभा रहा है पर आप अपनी तरफ से क्या प्रप्रा तो देखिए इसापित है लेकित आप अप प्रॉल्म्स आई है और जो यह इसकी दो बात नहीं करता हूं मैं इसके चलो यह तो बहुत चोटा सा जब आप अच्छा काम करते हैं अप लोग अपनी परंपरा को जीवित परंपरा कहते हैं तो उसका क्या अर्थ है देखिए आप जीवित परंपरा भी कह सकते हैं और एक पारिवारिक हमारा जो संसमाज कही है आप एक तरह से वो हम उस समाज से बलॉंग करते हैं तो जितने भी संपरदाए हैं उसमें गुरू के बाद एक नए गुरू का जन्म होता है वो चैस शिश्य की रूप में हो चै 2700 साल पूर्व से हम लोग इस परंपरा को चलाते आ रहे हैं जब मुगल शैशन काल था तब से हम इस परंपरा को चलाते आ रहे हैं और हम भट मैं मेरा नाम सजय भट के नाम से भी लोपक चानते हैं बचुई और दूसरा कहा है भट तैलंग और जोई गुसोमी और जितने वहां के लड़के हमारे आती हैं तो यह बिलकुल घर जैसा रिष्टा है और यह अभी का नहीं है अमारे परिवरिक है आप अपने कोई फिल्म की बात होती है कुछ चर्चाएं होती है मैं उसके बारे में पुछना चाहती है कि जो फिल्म महाराज के लग रहा है आप इसलिए मेरे सामने आई है है और इसको चुक्छा पर रिलीज करने का शड़े रचा जारा का एक चैनल पर प्रसित बातू की चैनल है जिसे भाराज सरकार सब्सिडी भी देती है और यह विदे इसके प्रती आपका क्या विरोध है और आपने क्यों कहा ये कि इसको बैन होना चाहिए इसकी स्ट्रीमिंग नहीं होनी चाहिए देखी विरोध हमारा फिल्म के प्रती नहीं है विरोध तो क्या है फिल्म तो हजारों बनती है बड़े-बड़े बना रहे हैं बड़े-बड कॉंसेट प्रष्ट वह रहा हैं बड़ी बड़ी यह समझे आज की बहुत सारी ऐसी समस्या हैं बहुत सी ऐसी बाते हैं चलते आ रहे हैं जीवन परمपरा चल रहे हैं और उस परमपरा को लेकर चल रहे हैं जो हमारा जो रिश्टा है वो रिष्टा हमारे जित्ते भी अन्युवाई हैं, हमारे भक्त हैं, उनसे एक पिल्कुल पारिवारी रिष्टा बना हुआ है, उस रिष्टे में खटास डालने के लिए, आप एक कोई, पुराना कोई केस निकालते हैं, जो भी एक अंग्रेजों के समय हुआ था, आप अंग उस कहानी के एक अंग्रेज जश्मेंट देता है। व्वस्तायः बनी होती हम जैसे कुछ व्वस्तायः खराब करने के लिए बनी होती है। जो यह लोग किसी एक नय तरीका का प्रम्यत कतना है लोगों को एक नय जाल में फसा रहे हैं। आप उसमें जो भी लोग है उनको सोचना चाहिए कि धर्म कभी खतम नहीं होता। आतंधर में भी आप लोग वैशनव संप्रदाय और शुद्धत वयत वेदान्त को लेकर आपको चल रहे हैं और इस प्रकार्टा उसके उपर आधात करना आपको नहीं अपता कि एक सोची सब्जी साज़िश हो सकते इंटरनेशनल क्योंकि देखे एक पर आज कल देख रहे हो कोई ऐसा प्रयास को पाट कर किसी और दूआ जाया आ है अग đầu कि एक महराज आत्य में बिखुर किते हमें को मालूम है कुछ लोग खुल कर बोलते हैं कुछ दमुंता में रहे हैं कि क्थिछ को दबाया जाता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें एक साथ काम करते हैं और आजकल तो social media अतना powerful हो गया है कि वो एक छोटी सी बात को बढ़ाने के लिए घटाने के लिए वो बहुत बड़ा एम रूल निभा रहा है पर आप अपनी तरफ से क्या प्रेक्स करने हैं यह जो बती होग से आरह हुआ और तो देखिए इस बात बताता हूं हाँ एक बात बात बाता हूं मैं मैं सब्सक्राइब मैं थोड़ा देश के बहरी रहा हूँ और रहता हूँ लेकिन अभी जब यह प्रॉलम्स आई हैं और जो यह इसकी दो बात नहीं करता हूं मैं इसके पर यह चलो यह तो बहुत चोटा सा जब आप अच्छा काम करते हैं तो आपके बहुत सारी अटकले आती हैं बहुत से तो उसमें सबसे बड़ी चीज़ यह निकल कर आएगी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई जो कि समय के अनुसार कुछ बदलनी चाहिए थी जो देखे वो एक मोगल शाषन काल था हमारे रहने का तरीका अलग था हमारे बात करने का सोचने का तरीका बहुत अलग चीज़े थ तो मैं उसी चीज़ को बहुत लंबे समय से पिछले 18 साल से ही सोच रहा था कि कुछ उसमें परिवर्तन किये जाए और जो आज की युवा पीडी है जो थोड़ा सब यह समझे कि आज धर्म से थोड़ी भटकाव हो रहा है उसका और जो अन्य धर्म के लोग हैं बलकि हमारी अन्य संपरदाय के लोग हैं उनको कुछ नई नीती समझा रहा है नहीं बाते बता रहा है उन सब को देखते हुए मैं भी कुछ परिवर्तन में दिमाग ला रहा हूं और जल्दी ही कुछ चीजें ऐसी में आपके सामने लेकर आँगा जो कि धर्म को अच्छे ढंग से आप चैनल लेकर आ रहा है जिसके अंदर आप यह समझे कि हमारे उपर एक इश्वर की बहुत बड़ी अनकमपा रहती है तो उसमें बहुत से ऐसे कविता हैं बहुत से प्रवेच्छन हैं बहुत से ऐसे मुक्तामणी हैं तो अलग लग नाम से हैं उसके अंदर जो की आपको दे आपको देखने को मिलेंगी तो आपी समझेगे तो यह OTT चैनल है आपके साबसे हैं इसमें भी धर्म के विरुत जो शड़यांत्र है उसके काउंटर में आप लोग भी कोई ऐसी चीज ओवर दे टॉप नहीं हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे हम सिर्फ अगे बढ़ाना है जो अ अच्छी दिशा लाकर लोगों को उसकी जन करें दे इस विल्म के प्रती आपका जो यह सोचना की इसका स्ट्रीमिंग वनीच है वो इस तरह क्यों कि परिवार पर आएगी तो मैं जब बोलूँगा क्या इस तरह का भावना का मामना नहीं आरा देखे परिवार तो हमारे सा के हुए हैं और हमने जब धर्म के सापना की थी जब हमने शुरुवात की थी आपके संपर के लोगों को बताया था इसके बारे में तो आप यह समझे कि आज इतनी पीठ है करोनों शिष्य करोनों लोग हमको पसंद कर रहे हैं और आप देखे लाखों लोग शीनाजी के आगे तक अध्यन कर रहे हैं तो आपको अजय करें यह आपका पुल है या आप लोग की जो प्रश्न भक्ति की जो परंपरा है आपको प्रिवार की उस वह आप लोग सब जो है वह रिच्छमेंस गॉड है इस दिरों के मंदिर में मंदिर में किसी कूरूप नहीं होती बग अगवान के दर्शन करने की और आप कहते हैं रिच्छमेंन गॉड है और यह बाते तो देखे यह आपकी सोच हो सकती है आप हमारे मंदिर में आए वहां देखिए आप बहुत सभी प्रकार के लोग होते हैं जो भी इश्वर को पसंद करता है हमारे क्रश्ट को पसंद करता है हम सभी उनके साथ हैं और मैं चाहता हूं कि अब मुझे थुड़ा इजायत दीजाए